सब्सक्राइब कीजिए कोकिंग स्पेशल चैनल को और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको में हेलो एवरिवन वेल्कम टू मैं चैनल फ्रेंड्स आज में शेयर करने वाली बहुत ही टेस्टी सी राइस पूरिंग रेसिपी तो बहुत टेस्टी बनती है यह और बनाना शुरू करते हैं इसके लिए मैंने 300 ml मिल्क लिया है और फिर इसमें आड करेंगे शूगर एक बड़ टाई सेंस दो बूंध ऐसे अच्छी तर से मिला लेंगे j इसे बीच में रुकना नहीं है इसमें गांठे बढ़ जाती है वरना लम्स पढ़ जाते हैं तो इसे चलाते रहेंगे और पकाते रहेंगे और तो इसी थीक होने लगेगा थोड़ा सा और यह पक जाएगा तो इसका टीश्ट बहूत अच्छा आता है और एक चमच हम इसमें करेंगे थोड़ा सा इस तो यह एगा और अच्छा सा टेक्ट्र आइगा इससे टेस्ट में आएगा तो इसे चला कि बीच में रुखेंगे नहीं और चिपने और दिरी धिक होने लगेगा और अच्छी तरह से थिक हो चुक है तो अब यहाई उब जमने लायक है तो अब हमारा यह मिक्स्चर रेडी है और इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है खीर जैसा आइस्क्रीम जैसा टेस्ट अच्छा बोर टेस्ट लगता है इसमें तो इसे एक बाउल के अंदर डाल के आप वैसे भी सर्व कर सकते हैं तो इसे मैं बाउल में डाल रहे हूं बाउल को मैंने थोड़ा सा घी से ग्रीस कर लिया था और फी इसे चार-पाच गंटे क निकालकर आप टुटी-फुटी से ड्राइफ रूट से गार्निश करके सर्व कर सकते हैं अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा और थोड़ा सा इसे और टेस्टी बना सकती है इसे गार्निश करेंगी मैल्टेट चोकलेट से यहां चोकलेट से भी आप कार्णिश कर रही हूं मैं मेरे पास थोड़े से स्प्रिंकल्स थे इससे मैं कार्णिश करें तो बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा तो अगर अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक जरूर करिए और फ्रेंस अगर चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीज कर दते ही कर दो जए़ें आएगा उनल को पता हรी खाल्डिक नहीं कि पसंद आए़ जाल Sometesta सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कर लाइब कर दूसक्तर वां है physician थां सिर के घ्ומifार तो सभीघ कर चाहर चैनल के अधनून के जाएब कर जाहर आएब neighborhood भाक चैनल